नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है साधना न्यूज में और मैं हूँ नम्रता ताम्रकार। रुक करते हैं खबरों की ओर। इंदौर शहर के पश्चिम क्षेत्र में स्थित पितृ पर्वत पर 25 मार्च को इक्यावन हजार हनुमान भक्तों द्वारा हनुमान चालीसा का पाठ किया जाएगा, जिसकी तैयारियों को लेकर बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने आज पत्रकार वार्ता में चर्चा करते हुए बताया, यह आयोजन अपने आप में अनूठा आयोजन है। इसमें इक्यावन हजार हनुमान भक्तों द्वारा हनुमान चालीसा का पाठ किया जाएगा, जिसके उच्चारण मात्र से सभी कष्टों का नाश हो जाता है। अगर हनुमान चालीसा का पाठ इक्यावन हजार भक्तों द्वारा किया जाएगा तो उससे निकलने वाली ऊर्जा इंदौर शहर को नई ऊर्जा प्रदान करेगी। वहीं वर्तमान समय में जो युवा वर्ग नशे का आदी है, इस आयोजन से हनुमान भक्ति का नशा उसके सिर चढ़कर बोलेगा, जो आने वाले समय के लिए स्वर्णिम काल होगा और भारत के निर्माण में विशेष योगदान होगा, क्योंकि हमारा युवा ही भारत का स्वर्णिम भविष्य है। हम आपको बता दें कि इंदौर शहर के पश्चिम क्षेत्र में स्थित पितृ पर्वत अपने आप में चमत्कारिक पर्वत है, क्योंकि इंदौर वासियों द्वारा अपने पितरों की याद में इस पर्वत पर पौधे लगाए जाते हैं, जो पितृ दोष से मुक्ति को याद दिलाते हैं। वहीं साथ में पितृ कृपा भी होती है। इंदौर वासियों का मानना है कि जब से पितृ पर्वत में हनुमान जी स्थापित हुए हैं, तब से इंदौर शहर नंबर वन बना है और शहर को विकास की गति मिली है और देश दुनिया में अपनी अलग पहचान रखता है।
देखिए, बहुत इंदौर के लिए बहुत गौरव की बात है कि देश के बहुत ही अद्भुत संत, बहुत ही तपस्वी संत श्री श्री रविशंकर जी, जो आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक हैं, वे तीन दिन के लिए इंदौर आ रहे हैं। पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, तीन दिन उनके अलग अलग स्थानों पर कार्यक्रम होंगे। पहला कार्यक्रम पितृ पर्वत पर है, जहाँ इक्यावन हजार लोग एक साथ उनके सामने हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे। उसके बाद उनका यहाँ पर प्रवचन होगा। यह एक बहुत ही अद्भुत कार्यक्रम होगा, क्योंकि हनुमान जी की प्रतिमा है और साक्षात यहाँ पर हनुमान जी बैठे हुए हैं, ऐसा सब लोग, हम सब लोग मानते हैं। उनके सामने महान संतों की उपस्थिति में माँ कनकेश्वरी देवी जी भी रहेगी, श्री श्री विद्याधाम के महामंडलेश्वर चिन्मयानंद जी महाराज भी रहेंगे, राम गोपाल दास जी महाराज महामंडलेश्वर वो भी रहेंगे और बहुत सारे महामंडलेश्वर यहाँ संतों की एक बहुत बड़ी टीम होगी। उसके बीच में आर्ट ऑफ लिविंग के हमारे कार्यकर्ता और डिवोटीज़ और देश शहर के सभी हमारे भक्त ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में भाग लेकर इस कार्यक्रम में भाग लेंगे।
इस वक्त हम मौजूद हैं इंदौर शहर के पितृ पर्वत पर, जहां पर विश्व की सबसे बड़ी ऊंची प्रतिमा विद्यमान है। जी हाँ, इंदौर शहर का पितृ पर्वत अपने आप में अद्भुत है, विलक्षण है। यहाँ पर आप देखेंगे कि मेरे पीछे देखेंगे कि भगवा ध्वज के साथ हनुमान जी की प्रतिमा यहाँ पर विराजित है और हनुमान जी एक योग मुद्रा में लीन है। हम आपको बता दें कि पितृ पर्वत अभी आ, कुछ समय पहले ही इनकी स्थापना हुई थी और जब से ही ये पर्वत पहले एक उजाड़ था, इंदौर शहर का पश्चिम क्षेत्र में एयरपोर्ट के नजदीक ये पर्वत स्थित है, जहाँ पर पहले एक उजाड़, यहाँ पर ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी। लेकिन हमारे जब उद्योग मंत्री कैलाश विजय जब उद्योग विभाग था और वो उद्योग मंत्री थे, हमारे इंदौर शहर के जो कद्दावर नेता हैं कैलाश विजयवर्गीय, उन्होंने इस पर्वत को एक इंदौर शहर के वासियों को साथ में लेकर अपने पितरों की याद में इस पूरे पर्वत पर एक पौधा लगाने का कार्य शुरू किया। धीरे धीरे एक धीरे धीरे इसकी अभियान की शुरुआत हुई, इंदौर वासी जुड़े और आप देखेंगे कि आज ये जो पहाड़ी है, आज एक एक यहाँ पर इंदौर शहर का स्वर्ग ही कहेंगे कि ये जो पूरी पहाड़ी है आज एक भव्य रूप ले चुकी है। इंदौर शहर के लोग यहाँ पर आते हैं, अपने पितरों की याद में पौधे लगाते हैं और पूरा ये पर्यटन क्षेत्र हो गया है। दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं, हनुमान जी के दर्शन करते हैं और कई लोग अपने पितरों की याद में यहाँ पौधे लगाते हैं। यहाँ पर अब ये भी मान्यता है, कई लोग उदाहरण भी हैं कि जब यहाँ पर लोग आते हैं, किसी को अगर पितृ दोष है और अगर पितरों की याद में यहाँ पर अपने पौधे लगाएँ तो उनके पितृ दोष से मुक्ति भी मिलती है। कई बार ये भी सामने में आया है कि जब इंदौर शहर बहुत पहले से एक जाना पहचाना नाम था, बहुत सारी यहाँ पर सुविधाएँ थी, लेकिन इंदौर का विकास नहीं हो रहा था। लेकिन ये एक शुभ ही कहेंगे कि जब से हनुमान जी की प्रतिमा यहाँ पर स्थापना हुई है तो मानो इंदौर शहर एक चल पड़ा है। देश दुनिया के नजरों में इंदौर शहर का अपना कीर्तिमान स्थापित हुआ है। ये हनुमान जी की, ये हम नहीं कहते, इंदौर वासी पूरे कहते हैं, और ये हकीकत भी है कि जब से इस मंदिर, इस मूर्ति की स्थापना हुई है, जब से इंदौर शहर अपने आप में नंबर वन है। अपने यहाँ की जो विलक्षण जो प्रतिमा है, यहाँ शायद किसी देश में या किसी शहर में ऐसी प्रतिमा देखने को मिलती हो और ऐसी भव्य इतनी ऊंची प्रतिमा इंदौर शहर में स्थापित हुई है, तब से इंदौर शहर एक गतिमान हुआ है और देश दुनिया के नक्शे पर अपनी अलग पहचान छोड़ी है। इस वक्त चूंकि आज 25 नवरात्रि पर्व शुरुआत होने वाली है कल से, और 25 तारीख को इक्यावन हजार भक्तों द्वारा यहाँ पर हनुमान चालीसा का पाठ किया जाएगा। ये अपने आप भी एक अद्भुत है कि इक्यावन हजार भक्त अगर हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो उससे निकलने वाली ऊर्जा शहर के लिए हितकर होगी, वहीं समाज के लिए जो समाज में जो एक वातावरण जो व्याप्त हो जाता है निगेटिविटी का, तो कहीं ना कहीं हनुमान चालीसा, और हमें एक विश्वास भी होता है हिंदू धर्म में कि हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद शुभता का वास तो होता हुई, वहीं हमारे अंदर से जो विकृति को हराने की शक्ति आती है और हम अपने आप में एक ऊर्जामान ऊर्जा महसूस करते हैं। तो जो इक्यावन हजार भक्तों द्वारा जो यहाँ पर सुंदरकांड का जो हनुमान चालीसा और सुंदरकांड का जो पाठ किया जाएगा उसकी तैयारियां भव्य हैं। और आज चूंकि भाजपा के जो राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय हैं, उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ली और उन्होंने ये बताया कि यहाँ पर किस तरह तैयारी की जा रही है, किस तरह लोग इंदौर वासियों के साथ जुड़कर किस तरह से आयोजन किया जाएगा। और एक चीज ये आप देखेंगे कि यहाँ पर जो गोबर से ये लिपाई जो हो रही है, तो इस जगह को एक एक कहते हैं गोब, गाय के गोबर से ये लिपाई हो रही है, क्योंकि इस जगह खुद यहाँ पर एक गौशाला भी बनी हुई है और जो गाय यहाँ पर पाली गई हैं उन्हीं के गोबर से लिपाई का काम शुरू है। कहते हैं कि जब भी आंगन में गाय के गोबर से लिपाई होती है तो अपने आप में जो वो जगह होती है शुभ हो जाती है और देवी देवताओं का वास होता है। इसी इसी के तहत ये पूरे गोबर से लिपाई का कार्यक्रम यहाँ पर शुरू है। और चूंकि समय कम बचा है और यहाँ पर आयोजन होना है तो मुंबई और बहुत देश से भी कई लोग यहाँ पर आएंगे, कई फिल्मी सितारे भी यहाँ पर आने वाले हैं जिसकी तैयारियां, और जो श्री श्री महाराज भी यहाँ पर आने वाले हैं उनकी भी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। और आप देखेंगे कि वाकई हनुमान जी की जो विलक्षण जो प्रतिमा है वो अपने आप में देखते बनती है। और यहाँ पर दूर दूर से लोग आते हैं, जो हनुमान जी के भक्त आते हैं, यहाँ पर फोटो खींचते हैं और दर्शन करते हैं और अपने आप में एक अलग ही ऊर्जा का आनंद महसूस करते हैं। तो ये जो पितृ पर्वत है अपने आप में शुभ है, अपने आप में ऊर्जावान है, क्योंकि यहाँ पर जब किसी की जिंदगी में पितृदोष होता है तो इस जगह आकर अगर आप एक पौधा लगा देते हैं, हनुमान जी की कृपा ही कहेंगे कि जब आप एक पौधा लगाते हैं तो आपको पितृदोषों से मुक्ति मिलती है और आप अपने जीवन में ऊर्जा का संचार करते हैं। मेरे सहयोगी अंकित शाह के साथ शीतल रॉय, इंदौर। इस वक्त हम मौजूद हैं इंदौर शहर के पितृ पर्वत पर, जहां पर विश्व की।